राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम गोपाष्टमी पूजन की व्रत कथा सुनेंगे। अगर आप गोपाष्टमी का व्रत करते हैं तो आपको व्रत के साथ में गाय का पूजन करना चाहिए और कहानी भी सुननी चाहिए। इससे व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए अब हम गोपाष्टमी की एक पौराणिक कथा सुनते हैं। एक बार की बात है, सतयुग का जमाना था जब लोगों की कमाई एक रुपया हुआ करती थी। तब उस जमाने में अगर कोई महीने के पाँच या दस रुपए कमा लेता था तो उसे बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। तब तीन आने में एक किलो घी आ जाता था। यह कहानी भी उसी जमाने की है। एक बार एक नगर था, उसका नाम रत्ना नगरी था। नगर के राजा का नाम रतन सिंह था। राजा के नाम से ही नगर का नाम रतनपुर पड़ा था। उस नगरी में एक सेठ सेठानी रहते थे। सेठानी के पास एक गाय थी। सेठानी खुद गाय की सेवा पानी करती थी। गाय को चारा डालती, बाड़े की सफाई करती, गोबर पोठा उठाती और कंडे बनाती। सभी काम सेठानी खुद किया करती थी। गाय बड़ी ही चमत्कारी थी, लेकिन इस बात की जानकारी सेठ सेठानी दोनों को ही नहीं थी। सेठ सेठानी की शादी को कई बरस हो चुके थे, लेकिन उन्हें औलाद सुख प्राप्त नहीं हुआ। तब सेठ जी ने कई डॉक्टर, नीम हकीम वेद को दिखाया। तब सभी ने एक ही बात कही कि सेठ जी, आप दोनों में कोई कमी नहीं है, आप दोनों बच्चा पैदा करने में समर्थ हैं, परंतु किस्मत की ही बात है कि आपको औलाद नहीं हो रही है। तब किसी पंडित ने कहा कि आप खूब दान पुण्य यज्ञ हवन कीजिए, व्रत उपवास कीजिए। सेठ सेठानी ने सभी किया, लेकिन सब निष्फल रहा। तब एक बार की बात है, उनके गांव में काशी के एक महान पंडित आए। सेठ सेठानी उनके पास गए और उनको अपना सारा दुखड़ा कह सुनाया। ज्ञानी महात्मा जी ने उन्हें तसल्ली दी। सेठ सेठानी ने उन्हें घर पर भोजन पर आमंत्रित किया। तब एक दिन ज्ञानी महात्मा जी सेठ सेठानी के घर भोजन करने के लिए आए। तब ज्ञानी महात्मा जी ने सेठ सेठानी के आंगन में एक गाय बंधी हुई देखी। तब महात्मा जी ने सेठ जी से कहा कि वत्स, तेरे यहाँ यह गाय कामधेनु के वंश की है, यही तुझे औलाद सुख देगी। तब ज्ञानी महात्मा जी ने सेठ सेठानी से कहा कि हे वत्स, जब कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की गोपाष्टमी की तिथि आए, उस दिन तुम इस गाय को वन में चरने के लिए छोड़ देना, तेरा सभी काम सिद्ध हो जाएगा। तब सेठानी ने ऐसा ही किया। गोपाष्टमी के दिन सेठानी ने गाय को वन में चरने के लिए छोड़ दिया। उस दिन इंद्रलोक की इंद्राणियां धरती पर गाय माता का पूजन करने के लिए आई। तब उन्हें वही गाय दिखाई दी। जब इंद्राणियां गाय का पूजन आगे से करे तो वह सींग से मारे, पीछे से करे तो वह लात और पूंछ से मारे।
तब इंद्राणियों ने गाय माता से कहा कि हे गाय माता, हम तो तेरा पूजन कर रहे हैं और तुम हमें ही मार रही हो। तो गाय माता ने कहा कि मुझ अकेली का क्या पूजन करते हो, बछड़ा सहित गाय और बछड़े दोनों का पूजन करो। तब इंद्र की इंद्राणियों ने दर्भ का बच्चा बनाया और उसे गाय के पास बैठा दिया और उसके ऊपर अमृत का छींटा दिया, तो वह दर्भ का बछड़ा जीवित हो गया और वह गाय का दूध पीने लगा। फिर इंद्राणियों ने गाय और बछड़े दोनों की पूजा करी। पूजा करने के बाद इंद्राणियां इंद्रलोक में पुनः चली गई। जब गाय बछड़ा लेकर शाम को अपनी मालकिन के घर आई तो सेठानी ने उसे घर में नहीं आने दिया। सेठानी ने गाय माता से कहा कि हे गाय माता, तुम अपने लिए बच्चा लेकर के आई, मेरे लिए बच्चा क्यों नहीं लाई? अब मैं तुझे घर में तभी आने दूंगी जब तू मेरे लिए भी बच्चा लेकर के आएगी। तब गाय माता बोली कि मालकिन, इस साल मैंने अपने लिए बच्चा मांगा है, अगले साल मैं आपके लिए बच्चा मांग कर के लाऊंगी। इस तरह समय बीतने लगा। साल भर बाद जब दोबारा कार्तिक का महीना आया और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की गोपाष्टमी तिथि आई तो पुनः सेठानी ने गाय और बछड़े को वन में चरने के लिए छोड़ दिया। उस दिन पुनः इंद्रलोक की इंद्राणियां गाय का पूजन करने के लिए धरती पर आई। जैसे ही वे गाय का पूजन करने लगी तो गाय वापस उन्हें मारने लगी। तब इंद्राणियां बोली कि हे गाय माता, पिछले साल ही तो तुझे बछड़ा दिया है, अब तुझे क्या चाहिए? तब गाय माता बोली कि पिछले साल आपने मुझे बछड़ा दिया था, अब इस साल मेरी सेठानी को भी पुत्र दो। अगर आपने मेरी सेठानी को पुत्र नहीं दिया तो वो मुझे घर में नहीं रखेगी। तब इंद्राणियों ने पुनः दर्भ का बच्चा और दर्भ का पालना बनाया और उसे गाय के सींगों से बांध दिया और उस पर अमृत का छींटा दिया तो वह बच्चा जीवित हो गया। तब इंद्राणियों ने गाय और बछड़े की पूजा करी और उन्हें ढेरों आशीर्वाद देकर पुनः इंद्रलोक में चली गई। शाम को गाय बच्चा लेकर अपने बछड़े सहित वापस नगर में आई तो जिसने भी यह दृश्य देखा वह गाय के साथ हो लिया और, और जोर जोर से गाय माता का जयकारा लगाने लगे। तब गांव की कुछ औरतों ने सेठ सेठानी से जाकर के कहा कि आपकी गाय आपके लिए बच्चा लेकर आ रही है। तो सेठ सेठानी ने गाजे बाजे और मंगल गीतों के साथ गाय और बछड़े का स्वागत किया। पूरे गांव में लड्डू बांटे गए। सेठ सेठानी बच्चे को पाकर बहुत खुश हुए। जब उस नगर के राजा को पता चला कि गांव में एक सेठ सेठानी के पास चमत्कारी गाय है तो वह राजा अपने राजबल का प्रयोग करके अपने महल में उस गाय और बछड़े को मंगवा लिया। पहरेदारों ने सेठ सेठानी को डरा धमकाकर गाय और बछड़ा महल में ले जाकर के बांध दिया। दो चार दिन में ही राजा का पूरा राजकोष खाली हो गया। राजा का इकलौता पुत्र बीमार पड़ गया। राज्य पर अकाल मंडराने लगा। साथ ही पड़ोसी राजा ने राज्य पर हमला कर दिया। एक के बाद एक कई अपशकुन होने लगे।
तब राजा ने अपने राज्य ज्योतिषी से इसका कारण पूछा। तब राज्य ज्योतिषी ने कहा कि हे महाराज, आप इस गाय और बछड़े को वापस छोड़ दीजिए, क्योंकि यह गाय अपनी मालकिन से बिछुड़कर बहुत दुखी है, इसी का शाप आपको लगा है। राजा ने पूरे मान सम्मान के साथ गाय और बछड़े को वापस सेठ सेठानी के पास पहुंचा दिया और साथ ही खूब सारा धन भी दिया। सेठ सेठानी अपने गाय के विछोह में भूखे प्यासे थे। कई दिनों तक उन्होंने भी भोजन पानी नहीं खाया था, तो, तो उधर गाय ने भी चारा पानी नहीं खाया था। जैसे ही गाय अपने मालकिन और मालिक से मिली तो वे ऐसे खुश हो रहे थे जैसे कोई बिछड़ा बच्चा अपनी माँ से मिलकर खुश होता है। जैसे ही गाय और बछड़े अपने मालिक और मालकिन से मिले तो उधर राजा का राजकोष पुनः चार गुना बढ़ गया। उसका पुत्र भी स्वस्थ और तंदुरुस्त हो गया। राज्य में अच्छी बरसात हुई तो फसल भी अच्छी हुई। पड़ोसी राजा को हार का मुंह देखना पड़ा। उस दिन के बाद राजा को भी गोपाष्टमी की महिमा समझ में आ गई। तो राजा ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की गोपाष्टमी के दिन सभी को गाय का पूजन करना चाहिए और गाय की सेवा करनी चाहिए, व्रत रखना चाहिए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। गोपाष्टमी की एक पौराणिक कथा इस प्रकार है। जब भगवान श्री कृष्ण छह वर्ष के थे तो वे अपनी माता यशोदा से जिद करने लगे कि आज से मैं बछड़े चराने नहीं जाऊंगा, आज से मैं गायें चराने जाऊंगा। यशोदा मैया ने श्री कृष्ण भगवान को समझाया कि पुत्र तुम अभी बहुत छोटे हो, जब बड़े हो जाओगे तब तुम गायें चराने के लिए जाना। लेकिन कृष्ण भगवान ने जिद पकड़ ली। तब माता यशोदा ने कृष्ण भगवान से कहा कि तुम अपने पिता नंद बाबा के पास आज्ञा लेकर के आओ। तब भगवान श्री कृष्ण ने नंद बाबा के सामने भी यही बात रखी। नंद बाबा ने भी भगवान कृष्ण को बहुत समझाया, लेकिन भगवान कृष्ण नहीं माने। तब नंद बाबा ने कहा कि बेटा, इसके लिए मुझे मुहूर्त निकलवाना होगा। तब पंडित जी को बुलाया गया। तब पंडित जी ने पंचांग देखा और बड़े ही आश्चर्य से कहा कि आज अभी इसी समय श्रेष्ठ मुहूर्त है, फिर उसके बाद अगले एक बरस तक कोई श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। वह दिन गोपाष्टमी का दिन था जब श्री कृष्ण ने गायें चरानी शुरू करी। उस दिन माता ने अपने कन्हैया को बहुत सुंदर तरीके से तैयार किया, मोर मुकुट पहनाया, पैरों में घुंघरू बांधे और सुंदर सी पादुकाएं पहनने के लिए दी। तब कृष्ण भगवान ने अपनी मैया से कहा कि मैया, हम पादुकाएं नहीं पहनेंगे क्योंकि हमारी गायें तो उबाड़ी घूमेगी। अगर आप चाहती हैं कि हम पाँवों में पादुकाएं पहने तो आपको हमारी सभी गायों को भी पादुकाएं पहनानी होगी। यह सुनकर मैया भावुक हो गई और कृष्ण भगवान को गले से लगा लिया। कृष्ण भगवान बिना पाँव में कुछ पहने गायों को चराने के लिए चल दिए। इस प्रकार कार्तिक शुक्ल पक्ष के दिन से गोपाष्टमी मनाई जाती है। भगवान कृष्ण के जीवन में गायों का बहुत अधिक महत्व है। गाय सेवा के कारण ही इंद्र ने उनका नाम गोविंद रखा था। उन्होंने गाय के महत्व को सभी के सामने रखा। स्वयं भगवान ने गाय माता की सेवा करी।
गोपाष्टमी के दिन काली गाय का बछड़ा सहित पूजन करना चाहिए। अगर काली गाय मिल जाए तो उसका अवश्य पूजन करें। गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय का पूजन करने से तेतीस कोटि देवी देवताओं का पूजन करने का फल मिलता है। इस तरह आज मैंने आपको गोपाष्टमी व्रत कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।